अस्सलाम वालेकुम जी, welcome back to my channel. क्या हाल चाल है आप सब क्या? I hope सब खैरियत से होंगे। तो जी आज मैं आपके लिए लेकर आई हूँ डेली रूटीन से हट के थोड़ा सा वीडियो जो कि बहुत ही इन्फॉर्मेटिव आपके लिए साबित होगी, फ़ायदेमंद साबित होगी। फुल वॉच करिएगा वीडियो को, स्किप नहीं करना। अक्सर ऐसा होता है कि हम जो कोल्ड ड्रिंक वाली बॉटल्स होती हैं वो वेस्ट कर देते हैं, फेंक देते हैं, जबकि आपको नहीं पता कि इनके बेशुमार फ़ायदे हैं। अगर हम इनको रीयूज़ करना चाहें तो इनके बहुत सारे फ़ायदे भी हैं और डेकोरेशन की चीज़ें भी बन जाती हैं। तो फ़िलहाल तो हम किचन के हवाले से बात करेंगे कि हमने इसको कैसे रीयूज़ करना है। आपने कोई भी वाइट या ग्रीन कलर की बॉटल ले लेनी है, उसको आपने नाइफ़ गर्म करके बीच में से काट लेना है। एंड वाला पार्ट हमें चाहिए होता है, जो लास्ट वाला पार्ट होता है उसको हमने अलग कर लेना है। अब इनको हमने करना क्या है, किस तरह से हमने यूज़ करना है, ये मैं आपको बताऊंगी थोड़ा सा आगे जाके। लेकिन सबसे पहले हम ये थ्री बॉटल्स जो आपको नज़र आ रही हैं इनको कट कर लेंगे और इसके बाद मैं आपको इनका यूज़ बताऊँगी। तो जी आपने इसको इक्वली कट कर लेना है। अगर आप नाइफ़ से कट नहीं हो रही है तो आप सीज़र ले लीजिए। इसको हमने बिल्कुल इक्वल कर लेना है ताकि हाथ में चुभे नहीं, बराबर कर लेना है सारी साइडें। और फिर इसको हमने करना क्या है कि आपने एक फॉक ले लेना है। फॉक को गर्म करके आपने इसके अंदर छोटे छोटे से सुराख कर लेने हैं। तकरीबन दस से बारह होल्स होने चाहिए इसमें। जिस पर्पज़ के लिए मैं ये बना रही हूँ, यकीन कीजिए बहुत ही यूज़फुल साबित होगा। थोड़ा सा माइंड यूज़ कर लेने से आपके बहुत से पैसे बच सकते हैं, आपके जो वेस्ट होने वाली चीज़ें हैं वो बच सकती हैं। तो ये जो दो बॉटल्स हैं उनको हमने नीचे से होल्स कर लेने हैं। अब मैं आपको वो बताऊंगी कि हमने इनको करना क्या है। हमने जी ये जो होल्स किए हैं ये इस वजह से किए हैं, एक तो हम यूज़ करेंगे साबुन के अंदर जो स्पंज रखते हैं हम, साबुन जो बर्तन वॉश करने वाला होता है, अगर उसके अंदर गीला स्पंज रख दिया जाए तो वो उसके अंदर से जब पानी ड्रॉप्स निकलते रहते हैं ना तो वो सोप के अंदर जाते हैं, सोप मेल्ट होना शुरू हो जाता है और मेल्ट होने की वजह से बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। आपने करना क्या है, आप जिसमें भी सोप यूज़ करते हैं उसमें से आपने निकालना है, कोई कटोरी हो गई या कोई बॉक्स हो गया, वहाँ से निकाल के आपने इसके अंदर रखना है। इसके अंदर जो होल्स किए हैं वो इसी वजह से किए हैं, अगर इसके अंदर पानी चला भी जाए तो पानी नीचे से टपकता रहेगा, निकलता रहेगा और ये बिल्कुल भी आपका सोप वेस्ट नहीं होगा, बिल्कुल ड्राई ड्राई सा रहेगा। एक तो हमने इसलिए बनाया है होल्स वाला, इसको हम रख देंगे साइड पे। ये हमारे घर में बहुत ज़्यादा साबुन यूज़ होता है, सिर्फ इसी वजह से मैं भूल जाती हूँ। स्पंज जो है ना मैं साबुन के अंदर ही रखती हूँ। मैं अम्मी ने हालांकि साइड में एक जगह बनाई हुई है जिसके अंदर स्पंज रखे, बट मैं भूल जाती हूँ, तो मैंने अपनी आसानी के लिए ये किया है। अगर मैं भूल भी जाऊँ तो साबुन के अंदर पानी ना रहे, वो नीचे से निकलता रहे। तो ये जो दूसरा है होल्स वाला, वो हमने इसलिए किया है कि स्पंज और जो भी आपका बर्तन धोने वाला है वो आप इसके अंदर रखें।
ताकि इसमें भी पानी जमा ना हो, पानी यहाँ से निकलता रहे। ये जो तीसरा है ये भी बहुत ही यूज़फुल है। ये है जी, आप अपने चूल्हे के पास, स्टोव के पास इसको रखें। आप चाहें तो साइडों पे आ, कोई भी शीट लगा के कवर भी कर सकते हैं अगर आपको ऐसे नहीं रखना तो। ये मैंने बनाया है माचिस की तीलियां डालने के लिए, या जब हम रोटी बनाते हैं या पराठा बेलते हैं तो फिर जो आप ऊपर शेल्फ़ पे डस्ट किया हुआ आटा होता है उसको आप वेस्ट ना करें। इस तरह से आप इकट्ठा करके इसी बॉक्स में आप डाल सकते हैं। बाद में आप इसमें से निकाल के किसी भी छान तोड़े वाले थैले में डाल दें या आप किसी जानवर के बर्तन में रख सकते हैं। इस तरह से हम इनको रीयूज़ कर सकते हैं। I hope आपको आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।